नमस्कार, जय हिंद। तो मैं आर्यन और आप सभी का स्वागत है मेरे साथ एक बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो में। इसमें आज हम इंडियन आर्मी की ग्रुप सी की एक नई वैकेंसी की बात करने वाले हैं, जो कि आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है। ये कहाँ की है? तो direct recruitment of group C defence civilian post in artillery centre Nashik, school of artillery. ठीक है यार, तो जैसा कि आप सभी को पता है कि वैकेंसी का इन्फॉर्मेशन आपको अभी तक शायद बहुत ही कम मिला होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं ये जो फॉर्म है, सबसे पहले समझते हैं कि इसकी डेट क्या है। इसकी जो एप्लीकेशन डेट है वो 25 दिसंबर से लेकर एक ट्वेंटी वन जनवरी तक रहने वाली है। ठीक है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात आपके लिए कि इसकी डेट क्या है। तो इसका डेट यानी कि इसका फॉर्म कल से स्टार्ट हो रहा है, तो अगर आपको इसके लिए अप्लाई करना है तो आप कल से अप्लाई कर सकते हो। समझते हैं इसकी डिटेल, कितनी पोस्ट है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, पेपर पैटर्न जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए, पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है, इसका जो पेपर पैटर्न है वो सबसे डिफरेंट है। तो आपको मैं वो भी बताऊंगा कि इसका पेपर पैटर्न क्या है, कितने नंबर होगा और किसमें कितनी पोस्ट है, क्या कुछ है, सैलरी कितनी है, सब कुछ बताऊंगा। तो बस आपने कंप्लीट वॉच करना है वीडियो को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसकी पोस्ट कितनी है। तो टोटल पोस्ट इसमें 107 पोस्ट है। ठीक है, टोटल 107 पोस्ट है इसमें। ये जो इंडियन आर्मी की नई ग्रुप सी वैकेंसी आई है इसमें टोटल 107 पोस्ट है। अगर बात करें एलडीसी की, तो एलडीसी की 27 पोस्ट है और मॉडल मेकर की एक है, कारपेंटर दो है, कुक है आठ सात एक, मतलब ऐसे आप देख सकते हो। सबसे अधिक पोस्ट मुझे यहाँ पर एलडीसी की दिख रही है, जो कि सबसे अच्छी पोस्ट होती है। एमटीएस की दस पोस्ट है और टोटल देखो यहाँ पर आपकी 107 पोस्ट है और एमटीएस के यहाँ पर देखो 20 पोस्ट और है। तो टोटल देखो आपके यहाँ पर 107 पोस्ट है, जो कि काफ़ी ठीक ठाक है मुझे लगता है। इसके अलावा द नंबर ऑफ वैकेंसीज में वेरी, और आपको देखो आगे सब कुछ एक्सप्लेन कर रखा हुआ है। अगर हम बढ़ें आगे तो एज लिमिट की बात की जाए तो आप सभी को बताया था कि ग्रुप सी की सभी वैकेंसीज़ में एज लिमिट 18 से 25 होती हैं। ईडब्ल्यूएस के लिए और जनरल के लिए आपकी एज लिमिट 18 से 25 साल है। अगर आप ओबीसी से हो तो आपके लिए एज लिमिट 18 से 28 साल है। अगर आप एससी एसटी हो तो आपके लिए एज लिमिट 18 से 30 साल तक है। और आप सभी को पता है कि यहाँ पर एज में आ, मतलब कि जो जो रिजर्वेशन मिलता है सिविलियन पोस्ट में वो यहाँ पर भी मिल जाता है। तो बस वही मतलब यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है। अगर बात करते हैं हम सैलरी की, तो एलडीसी की सैलरी आपकी है उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ। लेवल टू है पे का, लेकिन आपकी सैलरी सिर्फ इतनी नहीं है, आपकी सैलरी और होती है, मतलब इतनी आपकी बेसिक पे होता है। इसके अलावा इसमें काफ़ी सारे अलाउंसेस होते हैं, पर्क्स होते हैं, वो जुड़ जाते हैं, तो सैलरी आपकी अच्छी खासी बन जाती है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसमें ट्वेल्थ पास आपसे मांगा गया है और आपसे टाइपिंग भी टाइपिंग के लिए आपसे बो, बोला गया है। और इसके अलावा ट्रिपल सी भी आपके पास होना चाहिए। ट्रिपल सी भी आपके पास अगर हो तो बहुत अच्छी बात है।
और इसके आगे जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस हैं आप देख सकते हो, मॉडल मेकर की आपकी टेंथ पास है और कारपेंटर के लिए आपकी टेंथ पास है और a certificate from recognise industry training और equivalent in appropriate field or trade, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा एक सर्टिफिकेट बोला गया है। तो ये जो नोटिफिकेशन है मैं कंप्लीट को अपने टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, तो आप जाकर वहाँ देख लेना कि इसमें किसमें क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और आप किसकी एलिजिबिलिटी को फुलफिल करते हो। बाकी बहुत ही सही वैकेंसी है आपके लिए, मुझे लगता है कि इसमें आपको अप्लाई करना चाहिए। और इससे पहले आपको मैं बता, आपको किसी भी एग्ज़ाम का मॉक टेस्ट देना है, air force group C, navy या आर्मी, एनडीए, ठीक है, आपको किसी भी एग्ज़ाम का मॉक टेस्ट देना है तो आप परीक्षा एप्लीकेशन पर दे सकते हो। अभी कोस्ट गार्ड का और नेवी का भी एग्ज़ाम होना है तो अगर आपको कोस्ट गार्ड या नेवी का देना है तो आप परीक्षा पर जा सकते हो। आप कोड ARYAN50 यूज़ करना तो आपको फिफ्टी परसेंट का discount मिल जाएगा।
तो सबसे पहले आपने परीक्षा एप्लीकेशन को ओपन करना है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। उसके बाद आपको यहाँ पर टेस्ट वाले सेक्शन में चले जाना है। उसके बाद आपके सारे टेस्ट ओपन हो जाएंगे। Air force, navy, coast guard, NDA, army, air force group से भी अवेलेबल है। तो मान लीजिए आपको कोस्ट गार्ड डीबी का लेना है तो मैंने इस पर क्लिक किया। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पर अनलॉक कोर्स पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर पे एट वंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर कोड ARYAN50 टाइप करके अप्लाई कर देना है। मैंने कोड टाइप करके अप्लाई कर दिया और यहाँ पर मेरे को फिफ्टी परसेंट discount मिल गया और आपको टेस्ट अब सिर्फ एक सौ उनचास रुपये का पड़ेगा। देन आप कंटिन्यू एंड पे करके अपना पेमेंट कर सकते हो। आपके पास सारे ऑप्शन हैं, पेटीएम, नेट बैंकिंग, यूपीआई, जो भी आप चाहो आप कर सकते हो।
तो इस नोटिफिकेशन को आपको अच्छे से पढ़ लेना है और आप जिसमें भी एलिजिबल हो, जिस भी पोस्ट के लिए, आपको उसके लिए अप्लाई कर देना है, ठीक है। यहाँ पर देखो हाइट भी बोला गया है और आई थिंक आप सभी की हाइट ठीक ठाक ही होगी। और इसके अलावा अगर अब अब हम बात करते हैं जो आपका एग्ज़ाम पैटर्न है वो क्या रहने वाला है, यानी कि आपका जो क्वेश्चन पेपर, तो आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो पूरा दो घंटे का होगा और आपके पास पाँच सॉरी आपके पास चार सब्जेक्ट होंगे, जनरल इंटेलिजेंस, इंग्लिश लैंग्वेज और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और जीए होगा। इसके अलावा आपका स्किल टेस्ट भी वहाँ पर करवाया जाएगा। Skill test will be taken on computer, ठीक है। अगर बात करें पेपर पैटर्न की तो सिंपल सी बात है, जो पेपर पैटर्न होगा वो दो घंटे का होगा, ठीक है, वो दो घंटे का होगा और additional composition time for PHP candidate twenty minute होगा। बाकी आपका क्वेश्चन पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, निगेटिव मार्किंग वन फोर्थ होगी, यानी कि पॉइंट टू फाइव की। और अगर बात करें क्वेश्चन की तो पच्चीस क्वेश्चन होंगे रीजनिंग के, पच्चीस क्वेश्चन होंगे मैथ्स के, पच्चीस क्वेश्चन होंगे इंग्लिश के और सॉरी पचास क्वेश्चन होंगे मैथ्स के, इंग्लिश के और पचास क्वेश्चन होंगे जीए के। तो देखो इसका पेपर का जो पैटर्न है काफ़ी बढ़िया यार, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर एक अच्छी खासी फाइट होगी, एक अच्छा कंपटीशन होगा, तो आपने यहाँ पर अप्लाई करना चाहिए अगर आप उसके आसपास के एरिया के एरिया से बिलोंग करते हो तो।
ठीक है। इसके अलावा कुछ इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, तो बस इतना ही कुछ था। अब सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि इसका फॉर्म कहाँ मिलेगा। तो जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, वन सेकंड मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म है मैं इसको अपने टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, तो आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना। मुझे नहीं लगता कि इससे भी कोई ईजी वे होगा आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म प्रोवाइड करवाने का। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म मेरे टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा। आप टेलीग्राम पर लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे जाओ तो आपको ये जो ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये आपको मिल जाएगा, तो आपको इसको अप्लाई कर देना है, ठीक है। तो आई होप आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि क्या कुछ है। मैंने बताया कि आपकी जो डेट है कल से स्टार्ट होगी, पच्चीस दिसंबर से लेकर एक ट्वेंटी वन जनवरी तक आपकी डेट रहने वाली है। तो आप इस डेट बीच अप्लाई कभी भी कर सकते हो। एक सौ सात पोस्ट है पूरी, और मैंने आपको बताया कि सैलरी क्या है, पेपर पैटर्न क्या है, सब कुछ है, ठीक है यार। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।